और हमारे साथ जुड़े हैं बहुत ही दिगज खिलाड़ी एफो के मिश्टर प्रतिमेज भड़के सर बहुत प्राने खिलाड़ी है तो सर अभी रील्स में देख रहे हैं आप जाने सैड नजर आ रहे हैं ऐसे क्या बाते हो गई आज के लिए फिल्हाल इतना ही आपकी तरह मैं भी मायूस हूं लेकिन उमीद पर दुनिया काइम है दिल दुखा है लेकिन तूटा तो नहीं है और उमीद का दामन छूटा तो नहीं है साइड लाइफ है तो फिर साइड ही नजर आएगे ना कितने लोगों का ड्रीम है वहां पर जाना और वर्क करना इतनी बड़ी आर्विनाशन के साथ बैंक में जाना है बैठ के मस्त काम करना ओफिस जॉब चाहिए ऐसी क्यों बात कर रहे हैं आप मतलब तीन साल जानना चा सपना अगरा तो होता है बहुत लोग का जॉब पाना सपना होता है बहुत लोग का मगर यही है कि अभी जो बैक्तिंग सेक्टर का जो स्थिति है मतलब जो कंडिशन है वो थोडी मतलब प्राइवेट सेक्टर की तरह देखा जाए तो इससे भी खराब चलिए जो कि वह उससे भी जादा दूर भाग पूर्णा है कि अगर प्राइवेट सेक्टर की तरह देखा जाए तो इससे भी खराब लोग की स्थिति होती है जो कि क्योंकि एंप्लाइज के राइट के लिए यहां पर इंडिया में कुछ है नहीं लोग सिब नोकरी चाहते हैं नोकरी के लिए फिर बले तुम बारा गंटे तेरा गंटे परिश्थिति है इस वजए से जो मतलब जो नोकरी देने वाला जो है और फिर कोई भी है वह इस बात का अच्छे से फायदा उटाता है तो बहुत जादा बुरा है तो हमारा हाल उत्ता बुरा है मगर हां है बुरा ही है कि आपकी एक्सपर्टेशन के साफ से काम नहीं हो र बहुत लोग बहुत ज्यादा ख्याला बना लेते हैं ख्याली पुलाव बना लेते हैं आप एक्सपेक्टेशन जो है ना डिपेंड करता है कि आपके अर्ली लाइफ पेसी है अर्ली लाइफ इन दसेंस कि आपके जॉब लगने के पहली लाइफ के अगर मैं समझ लो कि मैं बहुती जादा गरी खंदान से आता हूं ठीक है कि मेरे घर में तीन के दो सुरुपया रहे ठी अब आई से घर में अगर मैं हूं ठीक है बड़ी मुश्किल से मैं पढ़ाई की बड़ी मुश्किल से मैं अपने ब्यूप्री कर ली अब घर वाले चाहते कि नोकरी मेरे बच्चे को लग जाए तो सब अच्छा हो जाए अब आई से सिनारियो में जब मेरे गर में 200 रुप वही चीजे बहुत है मदर वह भी एक चीज है कि वह चीज़े बहुत दिन तक नहीं चलती अच्छा आपकी समझों कि आएक बार आर्ली आपके लाइफ चेंज हो कि मतलब पहले आप एदम छोटे से गर में रहते थे थे आप थोड़े बड़े गर में आगे पहले आप चीजे बदल गए यह सब चीजे बदल गए आपकी मगर यह सब चीजे जो है ज्यादा देर तक ठीकाव नहीं रखती है अपने मैं परिनाम है वह जादा से जादा एक साल तक में इस तोगा कि हमने कुछ बंग गया करके मगर एक साल के बाद जो आस असंतुश्टी है पिर स इस स्लोशन तो यह है कि एक तो देखो एक एक सुलीशन मेरे उसकता है त्रुस特ा है थिक कोыш्ति मेरे वह सकता हैं कि होव्क सकता है कि देखो कि कह तना कोई मजशन कॉई लाव आजा जाए हमिर जो शाधा जागरुता जाए उसके बाद जो I आफिस में जो लेंग्विज उस की जाती है उसको सुदारने के लिए सरकार या फिर जो भी ऑर्गनेजेशन से जो लोग को नोफियत देती है वह कुछ सुदार की मतलब लाए जैसे क्या होता है कि अभी जो है ऑफिस की बाते मेरे को मतलब मैं उत्ता मतलब नहीं बताऊंगा में कि प्राइवेट में क्या होत आ है या फिर बैक में किसी भी टैक में ऑर्गनेजेशन में क्या और कमषें तो यह अच्छी बात है अगर नाइटीन नाइटीन पर्सेंट चांसल में नहीं होते हैं लोग ठीक है ठीक है एक पार्ट होगी खराब वर्क कल्चर की अगर कोई आप से बुरा बरता हो कर रहा है बुरी भाशा में बात कर रहा है तो सोचो कि आपकी इगो पे वो बाते आपको कोई मतलब यह बोल देगा कि मैं तुम बहुत ही ज्यादा एक्स्ट्रीम पहुंच जाता है सरी सारे क्योंकि आदत तो बिल्कुल नहीं रहती है न हम लोग कॉलेज में पढ़ते हैं तो थोड़ा सा भी कुछ बोल देता है तो मतलब आग बबूला हो जाते हैं लोग मतलब देखो देखो तुमको मैं अभी कुछ बोल दू या पिर मैं किसी को भी कुछ बोल दू अभी क्यारे साले इसा मैंने बोल दिया तुम्हारे दिमाग में जाके बात नहीं लग जाते हैं तो यह आपके सामने आता है ठीक है कि आपका जो लाइंगेज हो सकता हूं मतलब उत्ता नहीं हो और यह सब चेंज कब होता है कि आपको कुछ बोल ले कि तुमनें इसा क्यों किया ठीक है तो यह सब चीज़े जो है वह चेंज हो जाती है है अपको देखो सब्सक्राइब बैंकिंग में मुझा इसा लगता है कि पोलिस में बहुत जादा इंटेंचिटी वर्क होगा ना उत्ता जादा आपको वहां पर जाके यह सब पड़ेगा वह उस इसाफ जर ने जॉब चुछ करनी चाहिए ना यह सब बातों में दिमाग ही लगाते लोग जुब चाहिए जुब चाहिए तो देखो मेरी बात तो मैंने पहला सोलुशन बता रहा है तुमने पहले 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 पता दिया कि कोई लॉग आसकता है कोई मतलब कोई आवेरनस आ सकती है लोगों के बीच में कि जादा अच्छे से प्रोफेशनल यह दूसरे से बात करें या फिर कुछ भी करें अब दूस कि आख पूचा पूचा अब दूसरे सोलुशन के मतलब इबीतर के सुलुशन के लिए कि अगर तुम ऐज़े इंटैंसिटी आफ इंटैंसिटी आफ वर्क में हो तुमको कैसे अपनी बॉड़ी को या पिर क्या करना चाहिए रिलक्ष्ट होनें के लिए सबसे बड़ा जो स तुमको अगर सरकारी लगनी है तो दुनिया में अगर तुम रात में कोई काम नहीं होता है तो या भी तुमको सुभा उट गे काम तो कर नहीं है ना वहले तुम नव बज़े उट हो साथ बज़े उटने का क्या फाइदा आपके जाने से पहले आपके पास दो तीन गंटे है तो दो तीन गंटे में आप एक गंट पकड़ों के एक गंट आपको कुछ अक्टिविटी करनी है जैसे आपको बहुत सारे लोग जिम जले जाते हैं तुमको और अब अर्प कर लेता हैं को नहीं जाएं पार है और सुबत आपके कम से कौम तो इवनिंग में निकालता पिर मगर इसकी गंटे कभी अच्छे बज़ा जाओ कभी तो रात के दस बज़ा जाओ तो आप यूनिंग का तो अपनी अविट बना नहीं तो इसले मॉनिंग की अविट बना जैसे कि आम देगो हम जीम भी जाते हैं मगर आभी हमको नया शुर्ट चला कि हम तेनिस केलने जाते हैं देखा वीडियो आपका वेले हम टेनिस केलने जले जाते हैं सुपा अब जिम का गया ना जिम थोड़ी बोरिंग लगती है हमको तो हम चाहते हैं कि खेलने में मज़ा आता है तो टेनिस केलने जले जाता है इसा आप पूछ भी चूस करो यार तो आपके माइंड वाई पे टे पीछले अपने घर के आता मैं तो नहीं हो पाया यह जब मैं नॉर्मल रूटीन में तो सबसे नहीं नहीं है तो वह कैसे रिलाक्स रहे पढ़ाई के दौरान और इसके बारें थोड़ा सा बताईए अब उनके बारे में तो देखो उनके लिए तो सबसे इंपोर्टन जो पार्ट हो तो जॉब लेना ही है वह जब मैं आया पर नहीं बोलूंगा कि तो रोज सुबा क्यों बड़ी मंदब बड़ी आइक्टिविटी में इन्वेस करो कि देखो टेनिस केलना है या फिर जिम ल सब्सक्राइब करना चाहिए कि क्या हो रहा है क्यों तुम कर रहे हैं कि क्यों तुम फेल करें तो उसका एक कोई रिपीट होगा रिपीट मेटेड होगा जो फॉलो कर रहे है इसलिए फेल करते जाए उसको ढूंड़ो अपने अदर देखो और वैसे भी क्या ही है मतलब जिन्दगी में क्या होगा ये कोई बता थो न सकता है अगर तुम अब मैं बता रहा हो ना कि तुम को जॉब लगती जाएगी तो ऐसा कोई बहुत बहुत कुछ चेंज नहीं हो जागा तुम बहुत गरीब भी रह तो उसके बाद अगर जॉब लगने गा तुम घर भी आ तो यह तो मतलब डराने वाली बात हो गए ऐसा कर रहे हैं तो बहुत सारे बच्चे अभी से मन खराब कर लेंगे उनके लिए कुछ ऐसा मत बहुत लोग अभी क्या है कोचिंग वाले और बच्चों के मैंड में इतना कुछ डाल दिया इस चीज़ को लेकर कि भाई यही है बस मतलब करना है तो करना है जान चली जाए मतलब उसको छोड़ दो तुमको जौब लेना है उस तरफ जाना ही है जो मैं बता रहा हूं करो बाहर अंदर की बताते भी नहीं है वैसे कोई को चिंग आले और इसलिए आप से हम कनेट के आज की थोड़ा सा रियालिटी हो करा जो एक्स में है जो बात ना देखो मैं ने झो कर लिए सुनने में लग सकता है कि जो आपको रास्ते पे लगेगा वह झाही ज़्यूने लेगा जब दूप आएगी तो दूपने लगेगी जब बरसाद आगी बरसाद में लगेगी तो आपको बहुत आसरी से वहां पर मिली जाएगी जोब लगने के पाद उसमें कोई दोरा ही नहीं है इसमें अगर कोचिंग वाले भी बोल रहे हैं आपको यह मिल जागा तो मिली इसके बाद की मल्टीबल मल्टीबल जॉब को दुनना चीए तो बहुत इंपॉर्टन है खासकर जो एगरी वाले लोग है उनको मतलब मल्टीबल जॉब देखने चाहिए क्योंकि मल्टीबल जॉब अपरचुनिटी अवेलेबल है उत्ती बाखी लोगों के लिए नहीं उत बैठना है इसमें क्या होता है जित्ते अगरी कल्चर के लिए अपरचुनिटिस गॉवर्मेंट सेक्टर में जॉब लेनी के लिए उत्ति कि कि लिए नहीं हो सकते हैं परियाप तो नहीं कह सकते हैं मतलब क्या है कि एक ही तरफ लोग भाग रहे नहीं इसलिए कम पड़ जा सीड में फर्ट लाजर कंपनी हैं सीड कंपनी हैं बायो केमिकल कंपनी हैं हर जगए आप चांसे से अब क्यों बच्चे जो बड़ी-बड़ी कंपनी है क्यों हायर कर रही हैं वालों को अब यूजी लेबल पर उतना बिल्ट करो भाई साब वहां पर चले जाओ तो थोड़ क्यों होता है जैसे हमारा भी होता है हम भी पस्ते तुनना में हमको लगते कि आप आरे दोस्तम इसके बड़ी जॉब लगी है साला में यह है हमको लगते कि टेक्नल विमल का देखो कितना बडा चैनल है हमारा तन नहीं है अब यह अग्रिमल हो गया और यह व्ला वीडियो की चीज़ें कि आपके पास कुछ अच्छा करने का चांस है तो अच्छा करो यह हमारा बस एक बेसिक करेंगा है अभी हम लोग भी बहुत जादा बड़े नहीं हो चुके हैं तो आपने बहुत ज़्याइब चाहिए बहुत जल्दी चाहिए हमें और वह भी बहुत जबहुत जब्स जब्सक्राइब सब्सक्राइब कर देंगे अब इस वीडियो के बाद अपने को सिंगर वनना है वह क्या कुछ नहीं करता यार कुछ भी कर सकता है को पता नहीं सब्सक्राइब करें कि अब यह तो है कि दूसरा की लोग है कि वह पूरा ही मलब लोगों को लूटें लग जाते हैं जूटे सबने दिखा के जिसको तुम चाचा कहते हो लेकिन वह संतुष्टी नहीं देगा सर कभी पीस कभी नहीं रात को नीद देबाएगी न आप दुनिया को खिता भी दिखा दो कि हमारे पास यह है यह है मगर वह दो उपर से देखे रहा कि आप जया कर रहे हो अब क्या है कि लोग खुदी बगवान बने फटा हैं अपनी बगवान है और चीदो देखे आप होबी मतलब आकर किसी भी जॉब में फस भी गए ना तो भी आप अपनी होबी अगर परस्वी करते रोगे ना तो आप बहुत चांस है कि आप उस जॉब के पूरे ट्रैप में आओगे जैसे कि हम है तो हम गूमते रहते हैं कि मेरे को गूमना पसंद है अब मैं घूमता रह जारो तो जो जिस जॉब में हूं इसी जॉब में बहुत सारे इसे लोग होंगे जो सेटेडेस अंडर को भी मतला उनको ब्रांच में जाना पड़ेगा तो उनको गूमने का मोगा भी नहीं मिला स्थास पर उस तरीके का हैम के हैं चाहते कि वह भी आए सेटेटेस अंडे सब्सक्राइब करें जाए बहुत्य हैं चीज़ें चर्ण के इस बहुए यह चीज़ें हैं हां आजसे भी हो सकता है तो है लिए पूछता है कि अगर अगर आप कोई चांस मिले हो तो आपनी हॉबी कभी ना छोड़ो एक दू होबी से बढ़ कर नहीं होता दुनिया में दुनिया में वह आए ना एक शोग बड़ी चीज लिए वरना पिर कुछ फायदा नहीं होता उस चीज का जिन्दकी जीने का मजा नहीं होता नहीं पिर अगर तुम को मजा नहीं होता ना उस चीज से तो तुमको मज़ा नहीं है और जिन्दगे जिने मज़ा देड़ी अगले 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 महसरी बनने माले आप दिर दिर लग रहा है मुझे क्या बात है तेजस मुझे मिला तो उसने इंट्रडूस किया मुझे तो भाई मैं भी बहुत ज़्यादा सुना था बहुत पहले क्योंकि भाई अगर बैंकिंग में आपको है उसको भाई बिना सुने नीदे नहीं आते हैं लगा के सो जाता है बंदा और चलता पुरा रहता है पुरा था बहुत सारे लोग है अच्छा बोलते हैं तुमको बस लेकि मतलब निकाल ले तो जिस दुख में तुम चलेगे अपने काम के वाज़ेसे इस दुख से लेकिन कोई बी सुन रहा है तो रिस्क में अपने क्योंकि एक बार आपने स्टार्ट कर दिय तो बाहर आने वह तो है कि उसमें उनके एदम जो तुम महारे दिमाग को जो अच्छे लग रहे हैं वो सब चीज़े लो तो वह पूरा मैंने बस ऐसे एक्जामपल बोल दिया कि यह है अच्छे ज्यादा एडिक्टिट नहीं है ना आइसा नहीं है एदम एडिक्टिट नहीं आई कि मैं नेंद है कि रात में सब्सक्राइब करना चाहते हैं जो नार्मल जो जो मोटिवेशनल स्पीकर हो नहीं बताबाते हैं तो नॉर्मल चीज़ें बताते हैं वो पी अपने पायदा के लिए बताते हैं सब्सक्राइब करना था आपके साथ मुझे क्यों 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 पढ़ाए लिखाए बाते तो होती रहती है और सब्सक्राइब कर दोदी आप अब क्या ही क्या ही बोले है जो आप उसके हिसाब से मतलब जो आपकी लिबर्टर रहेगा कि बहाई दोनों चीजे बैलेंस कुछ ज्यादा एक्स्ट्रीम नहों उसके हिसाब से आप डिसेजन लीजिए मैं तो कुछ ने कह सकता वाई क्योंकि सरकारिक नोकरिया ड्रीम होता है सबीका और अच्छी है सोसाइटी के लिए तो भाई मज़े लेकिन अपने उपर लगा लागू करते हैं तो इसे आपके अलग मैंडशेट है लोग इसना डेस्पेरेट हैं काम करने के लिए हैं इसे बहुत सारे लोग होता है कि जिनको बस गुशना है कबहुत तक बहुत करेदें लग रहते हैं कि बोई सारे क्या ने कहको जो है सबसक्ष सैंगे करता है बाई कुछ कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको सेटेडे संडे घर पे चल लगता है इसलिए बैंक में चले जाते हैं इसलिए आपने जूनियर ऑफिस और के गूला लेते हैं तुम भी है हमारे सट्टें रात के नौना मझे तब कुछ कुछ लोग साला खाना का कि आते हैं आप उस ब्रांश में आठ बज़े गर जाएंगे काना का कि वापर आएंगे सारे में मुझे ब्रांश बन करनेंगे तो एक्स्ट्रीम बहुत कुछे बहुत है यह सब आपको खा लेती है कभी-कभी नौकरी ना इसलिए आपके यह क्या मुंते उसको मैं भी मैं भारत पुने में था तो मतलब कि मुझे संडे को टाइम मिलता था तो पास नहीं रूम लिया था मैं वहीं पर चला जाता था वाई चलो एसी बैढ़ते हैं आफिस में रूम पे क्या ही करें यह थोड़ा सा वह जाता है सच में तुमको वही लगता है कि यह नहीं के साथ मगर वह टाइम चला जाता है ना तुम्हारा तो तुमने तो देख लिया कि तुमको वहां पे नहीं रहना तो अच्छी बात अच्छी बात है मेरे लिए लेओफ हुआ सब्सक्राइब वहां से फायर हुए तो मैंने का ठीक है बाई कुछ अलगी प्लान है अपना करते हैं कुछ अब बच्चों के लिए हैं अभी मैंने देखा क्यों डेलोइट के और सब्सक्राइब देखा क्या डेलोइट नाम की कंपणी है ना है इसे कुछ मैंने भी निवस सुना था क्या हुआ हुआ है तो इसने स्टेट्मेंट देता कि अच्छा हो गया कि मैं लेओफ हो गई अच्छा वरना मेरे तो क्या डेलोइट में पूरे साथ दिन तक लागबच चौदा से पंद्रा गंटे काम करते लोग अच्छा कर पाओ कि इससे वरना में ले पारी थे कि आसर जाना चाहिए नहीं जाना चाहिए नहीं पहुत है नहीं अच्छी जीजे जो है ना और रिकुलेटरी बाडी या पर सीधे आड्मिनिस्टरेशन में जाके बढ़ने पीस नहीं मिल पा रहा है और चीजे नहीं मैनेज कर पा रहा है तो बहले आपका डिसीजन है ने तो चीजे सब के लिए वह सा काम नहीं करती सब कमेंट करने लोग सच में फश जाते हैं वह रेगुलर इनके बाडी में जीन से बैड जाता बाई यह करना है करना यह देखा ुठि करना यह सब्सक्राइद साथ में बुध़ी नहीं जेखा बैट लुए है थे आपक्र पसंगे एक राभरी वाले नहीं प्रस्ति चलिए राभरी वाले के तो होता है और अब रहा होता है जगापर प्रस्ट में से राभरी के नाम भी नहीं हो ना मगर राभरी में जो मलब डाल देते हैं लोगों के अंदर उद तुमारा अवरा बहुत अच्छा लगा से बात करके और मज़ा आया आपके चीजे थी अंदर से बता दी आपने अच्छा लगा मुझे भी सुनके जानना जरूरी था चलिए आपने जो भी बताया है जो लोग सुन रहे होंगे यहां तक आप आ चुके हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और सर का चैनल है डिस्क्रिप्सिन में लिख दें दूगा वहां पर इंको इनको इंस्टाग्राम पर फालो नहीं की तो प्लीज फालो किजिए सर बहुत अच्छे मेंस दालते रहते हैं आपको मज़े आएंगे और एक ग्रो अगेडमी चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए अब आपके लिए बहुत साथ चीज अच्छे चिलाएंगे कॉंटेंट ठीक है थैंक्यू सो मजश सर वंस अगें मिलेगे बाए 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 बाए